तेरे कवन कवन गुटे कहगावां तुम साहिब गुणी निर्धाना तुमरी मर्मा बर्ना शातों तुम शातुरे उच्छ भगवाना तेरे गुण बहुते मैं एक ना जानिया मैं मूरत कि तुभी जैज रनवत नानक सुन मेरे साहिबा दुबगा पच्छर ली जैज जो तो फ्रेम खिलन का जाओ फिर तार तली गली मेरी आओ इत्म वार्ग पेर तरी जैज सेर दी जै काण ना की जै सूरा सू पहचानिया जो लरै दीन के हेत पुरजा पुरजा कट मरै कब होना चाडए खेत गरीव नवाज सत्गुरू सचे पाथ शाजी दीन दुनियां जे मालक शर्व कला समराथ अंतर जामी शरी गुरू गरंत सह्व सचे पाथ शाजी दे पावन पवितर चर्णाविच सुवाए मान गुरू रूप साथ संगत जी अज आप जी गुरू गोविन संग पाथ शाज महाराथ जी दे सह्व जादे और प्यारे सिक्र माता गुजर का और जिन्ना ने तरम वास्ते देश वास्ते साड़े वास्ते पूर्णे पाउन ले जुलम ते जवर्दा टाकड़ा करदे हुए साचदे मारग ते तुर्देयां सिख्खी नु कमांदेयां ते निबांदेयां छोटियां छोटियां उम्रा विच सह्व जादा बाबा जोरावर सिंग बाबा फते सिंग बाबा अजीद सिंग बाबा जुजहार सिंग जी अते होरवी अनेक गुरू के सिख जिनानू गुरू साइब ने अपने पुत्रां तों भी वद प्यार कीता इस अकाय ठंड विच बरफांदे विच ठंडियां हवावा विच बिणा किसे सादन तो उना ने गुरू दा साथ नहीं चड़िया यहों कहले ये जिसनू आपा केनिया सिख जिक केसा सवासा सांग ने भाई इस वाक्या नू उना ने पूरा कर देता सासंगत आउ उना शहीदान याद करिये क्योंकि शहीदान दी याद विच विच उसान नू ताक्त मिल दी सपिर्ट मिल दा है सारे करो किर्पा गुरू गरंट साहब पादशाजी सत्कुरान नू हाजर नाजर जान के प्यार सैथ दोवे हथ जोड के सीस नुवा के फते बलाओ जी वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते गुरू नानक सचे पादशाजी ने अकाल पुर्ख दे दर्टो जेड़ा संदेश लेंदा सी ओदे विच पूरा साच सी जदो एक पासे आपां सरसा नदी दी गल करने है ते एक पासे शुरुआत हों दी ये सुल्तान पर लो दी दी एक नदी तो जितों साथ गुरा ने अकाल पुर्ख दे पेगाम दी संदेश दी गल शुरू की ती जिनों आपां वेही नदी कहने है उदे बारे इतिहास पर सिद है के सत्गुरू सुल्तान पर विच बेबे नान की कुड रेंदेयां पहले अकाल पुर्ख दा सुरू पी संदे एक दिन केंदे अकाल पुर्ख दे दरते जाके खड़े हो गए उस्तत कीती बड़े आई कीती एक जनम साखी विच लिखिया मिलदे के अकाल पुर्ख वेगरू ने सत्गुरू गुरू नानक सह्वनार कुछ गल बात कीती है उस गल बात दा हवाला जनम साखी विच लिखिया मिलदे जिदे बचन ने अकाल पुर्ख वलो आई गुरू नानक सह्वनों किया गया के नानक मैं परमेशर हां तेरा नाम गुरू परमेशर मैं कीता है ए नाम दा प्याला है सच दा प्याला है संसार विच लेके जाओ संसार दे जेडे लोग पदार था विच डुबे ने हो ते तर्मवाडे पासे गई नहीं ते जेडे तर्मी ने उना दे आगू भी जादुमा विच करामाता विच मेलें विच पीडां विच तागें विच फसके तर्मनू योना ने गंदला कर दिता है और मेरे नाम नू सारे तर्मी बंदे बहुत ज़्यादा पुल चुके ने नाम तो दूर जा चुके ने ग्यान तो बखरे हो चुके ने केवल रुएती तर्म ते फोकट करम कर रहे ने ए उपदेश दिता ते सत्कुरा ने चोड़ी विच पुआया उस सचदा उपदेश वापस आ गए उदा परचार कीता चार उदासियां विच संसार नू से दिती उस सचदा प्याला परके मिड़े आ गुरु नानक सहीब नू आपाएं शब्द भी पढ़ने हां के उस दरगादे विच नाम का प्याला पर पर आया गुरु नानक तसलीम किया आगया होई नानक ए नाम दा प्याला है ए सचे जीवन दा प्याला है इनु आप पियोते लोकां ताइं पियाओ सत्गु लेके आगये ओ नाम दा प्याला की सी बाणी सी सच सी तुर्की बाणी सी जिन्नू सत्गु ने किया जैसी मैं आवै खस्म की बाणी तैस्डा करी ग्यान वे लालो इन्नू पर चार दे रहे एदे विच पूरा-पूरा सच सी एदे तु अगे ओ बाणी दा जिड़ साथ संग्त खजाना सी दूसरे पादशा तक आया उना ने गुरु अमरदास पादशा नू बख्षिश कीता इस तरह चल देया चल देया गल आई गुरु रामदास गुरु अरजन देव पादशा जी तक ते सत्गुरा ने उस नाम दे प्याले दा परकाश यानी के सो चार विच इस परकाश तो हकूमत कबरा आ गई क्योंकि साथ संग्त मैं बेंती करां उनना पदा सानू अजवी गुरु गरंदा नहीं लगाए दे विच कीए जिनना पदा उस वेड़े दी सरकार दिया अजन्सिया नू लग चुका सी के गुरु गरंदा दी बानी दे व इन सकत विचार ने सचदे परे दी इस करके उना ने खुडे चिरबाद गुरु अरजन देव पाधशाजी नू शहीद कर देता साथ गुरु सन सव ला सवच्छेद विच इथे सत्गुरु गुरु अरजन देव पाधशाजी ने शहादत देती शहादत तो बाद सिखी विच एक नवा मोड आया मैं सहिब जा दें अदी गाल करन तो पहला तो अडे नड को जो मुड मूड दियां गर्ला संजियां करां के ए सारी कठना कि तो शुरू होई ते ए दे कार्ण के सन गुरू अर्गुबेंच सहीब पादशा गुरू अर्जन देव पादशा जी दे एको एक फुतर ने गुर्ता गदी ते बैठे पहला कला हरमंदर सी हरमंदर सहीब विच रबाव बाजदी सी ओथे कीर्तन होंदा सी ओथे सास संगत बाणी पड़ी जांदी सी पर गुरू अर्गुबेंच सहीब पादशा ने होन आज़तों लाएके कीर्तन दे नालनाल सिरी हरमंदर सहीब दे सामने एक तक्त बनवाया एक चबूतरा बनवाया जिननों बनाऊन वास्ते सिफ गुरु सहीब गुरु कार दे दो प्यारे सिक जिनना विच पाई गुर्दास ते बाबा बुड़ा जी अंदे ने दो में लाए गए दुआ ने बनाया एदे उते साथ गुरु बैठ गए गुरु अर्गुबेंच सहीब ने एसे दा नाम बाद विच साज संगत सिरी अकाल तक सहीब रखिया गया ये थो जिड़ा संदेश हुकम जारी कीता सचे पादशा ने ओदे विच हजूर ने किया के नाम दे नाल नाल तलवार दी शस्तर दी लोड है जदो ए अलान कीता सरकार कबरा आ गई गुरु अर्गुबेंच सहीब पादशा जी दी गरफतारी होई गु संद पीम चंद दे वड़े वड़े रे पहाड़ी राजे ते इस तो आड़े अलाके दे राजे भी हो थे कैज संद राजस्तान दे उना नु सतकुरा ने राजया नु छुडाया छुडाया इस ग्यान दे अदारते सी के बार निकल के तुसां साच वास्ते कुर्बानी करन मैं काली सोच रहा सी के जिमें गुरु गोबिन सिंग पादशाजी ने करांती लेके आंदी थोड़े जय था तो एक किले तो सरकार दे सामने भगावत शुरू कर देती जदो एथे कई किले वेखी देने और एक आर्म सी गुरु गोबिन सिंग पादशाजी दे एदर आउन दा मैं सोचना है ना लोकां को इनी ताकत दे हुंदेया मी इना राजपूत राजया ने अपनिया लड़कियां दे डोले मुगणा नो देते जे किते एवी तलवार चुकलें दे ते हुंदे दे नक्षई सत्कुरा ने ठोड़ी जी ताकत लेके कोई बोटा इलाका नहीं बोट या फोजा नहीं उने तलवार चुकी ते नाल नाल जिनने बाई पहाड़ी राजेसन उन्हान न ही समझाया पाई अपने तरमदी रखहा करो शय दे से करके मैं बेंती करा चंडी दी वार एक बाणी है दसम गरंथ दी जिदे अंदर देवी दे कीते हुए जांग दी वारता हुं दी कई वार यासी पलेखे विच पैजाने हां भी ए बाणी गुरू दी के में जिदे विच देवी दी घल चल दी है साथ संगत नहीं साथ गुरा ने यतन कीता सी जिनानू संबोधन कर रहे सन ओ देवी दे पूजक सन ओना दी अंखनू टुमबन वास्ते साथ गुरा ने एवार रची और दस्या कैन लगे देखो एक इस्तरी हो के देवी ने जदो लोका ते जुलम होए लोका ते तका कीता गय उस इस्तरी ने उस देवी ने तलवार चुक लई तुसी मनोख हो के और अंग जेव तो अड़े जनेव लाई जा रहे है तो अड़ियां मंदर दी पूजा बंद कर दिती गई है तो अड़ी बोदी ते टिका लोण दी तो अनू इजाजत नहीं तुसी मनोख हो के एस सारा क कुछ सैन करके फिर तुसी ओदी चोड़ी विच डिगे फिर देओ तो अनू मी चाहिदा उस देवी वांग तलवार चुक के मदान में चाह जाना इस करके एदे विच पुलेखे बाड़ी गल नहीं सतकुरा ने दे विच ना किसे देवी देवते दी बढ़े आई ना किसे कदमते तुरो उना ने ते जुलम दे खिलाब खड़े हो के जंग शुरू कर देती सी खेर मैं बेंती कर रहा सी साथ संगत गुरु अर्गुमेंच साहिब सामने अकाल तक साहिब रचिया खोड़ी ये थे बेंती कर देया सिखी दो चीजां दा सुमेड है सेख कदी साथ उपदर्वी नहीं है एने भी सेख दिन रात तलवारी चलंदा रहिंदा है जाओं शेस्तरां दी गल कर दै सेख दा ते जड़ा सुबा दिता सी साथ कुराने क्या आतम रास जे जान ही सो है खाल सदेव सेख दे बंदगी करनवारा पर्म दी किर्ट करनवारा लोकां दी जालमा दे शिर्फ पनदवारी येक हस्ती इसतर्ती ते बंढाई साथ कुराने गरू अरग्बन साहत पाधशा ने जेस वेले हरمنदर साहब बनाया ते ओदा नक्षा जदो वेखी ये गरू अरग्बन साहद पाधशा ने हरمنदर साहब दे सामने शरी अकाल तकसहभ दी रच प्यार उन्द है कई बार ये विचार मैं सोचया जिमें गुरु हर्गुबंद सहीब ते ओना दे पोत्रे गुरु गोबंद से उपाद्शा जीदा बड़ा डूंगा सुबंदे ओवी तलवार तारीने ओवी संगर शुबे चरेंदे ने छेवे पाद्शा एसे तरह पोत्रा ह गुरु गोबंद से उपाद्शा ते दूजे पासे एदर दादे ते पोत्रे दा सुबंद कैन तो पाव गुरु रामदास पाद्शा दादे लगदे ने गुरु अर्गुबंद सहीब जीदे दादा है हर मंदर ते पोत्रा है अकाल तक सहीब ते पोत्रा की करदा हुंदा दादा थे बज़र्ग होंदाए ओ ते अंदर बेठ थे पूत्रा ओद दर्वाजें दे गके खड़ा होके कई वारी पैरा देनदा है पर अंदर दादा है उदी सेवा वेच मैं खड़ा जदू इस बंतर नू वेखी दाए अंदर हर मंदर अगे डेवडी है धर्शनी डेवड ते एदे तो अगे है शरी अकाल थक सेव उते इंज लगदा है अंदर ते साथ संगत वजदिये पे इरबाव हरमंदर सेव विच ते रबदे गीत गाय जा रहे ने उते ते परमातमा नू पकारया जा रहे उते नाम देव भी बोड़ देने उते कबीर सेव भी बोड़ देने उते तनामी बोड़दा है उते होर भी सारे पगद बोड़ देने उते न्रोल रबदी गल चाल रहे है पर जदो तुसी हरमंदर सेव विच व मता टेक के बार रहूं देओ उतर कीरतन ओरे है ते अकाल तक सेब दे सामने टाड़ी सिंग सरंगी लएके ते टाड़ लएके वारा गारेने उते सूर में आदी गल चाल रहे है कई वारी मन सोचदा है भी दो चीजा कठिया क्यों एक पासे कीरतन एक पासे टाड़ी ता फिर यहों पर तीत हुंदा है सिख कदी भी जंग नू पहल नहीं देंदा हत्यार नू पहल नहीं देंदा ओदा विश्वास है कीरतन ते शान्ती ते नाम ते पर जिदन किसे ने उस हरमंदर सेब विच वजदी हुई रबावनू अपनी शक्ती दे नाल बंद क्राउन दा यतन कीता अकाल तक सेब पोत्रा बन के ओसे विड़े हरकत विच आ गया ओने फिर कारवाई कर देती कली इमारत नहीं साज संगत हरमंदर दा अकार छोटा नहीं हरमंदर ते हार एक शेख दे हिर्दे विच वसद है ताई ते जिन्नी वारी हरमंदर नू टाउन दा यतन कीता गया ओनी वारी शेख दे हिर्दे नाल इटाए गया पावे कोई बाउती बाणी पढ़न वाला सी पावे काट बाणी पढ़न वाला सी अचरासी विच मैं आपनियां अखा नडवेखे है जेडे लोग कदी गुर्दवारे वी साड़ बादी जान दे सन असी कई बारी सोच लेने आ एना विच ते गुरुदा प्रेम काट है मैं साथ संगत उना नूवी अखा विचो पाणी बहूं देया वेखिया जदो दरवार सहब दी बयद भी कीती गए जेस वेडे हरमंदर विच रवाव बाजदी ये सिख तलवार नू अथनी पौंदा पर जदो किसे ने ए गलती कीती एमद शाह अबदाली तो लेके जहान खा तो लेके अज तक जदो किसे ने हरमंदर विच वाजदी रवाव नू बंद कराउन दा यतन कीता उसे विडे अकाल तक सिख दा हिर्दा है वहेगरू हरमंदर सहीब सिख दा हिर्दा है हिर्दे विच सिख दे नाम चलदा है ते अकाल तक सिख दा दिमाग है दिमाग दे विच जोश दा निवास है ओ फिर हरकत विच आउन दा है ते ओदा लिखा जो खा बराबर कर देंदा है मैं बेंती कर रहा सी एथों हकूमत दे नाल टक कर शुरू होगी आउना है मैं चमकावर सहीब दी गड़ी दे जांगते एथों के समा लंगदा गया कुरू तेग बहादर सहीब पादशाजीदा वकत आया उस वेड़े औरंग जेबदा राज सी उन्हें एक हुकम जारी कीता कोई भी तरम इस हिंदुस्तान दी तर्तीते नहीं रहेगा कोई पूजा नहीं कर सकदा कोई निमाज नहीं पढ़ सकदा वैगरू कोई टलियां नहीं बजा सकदा कोई मंदर नहीं उसार सकदा एथो तक भी होया कई मंदर तोड़के मशीता दिया पौड़ियां बढ़ायां गियां उन्हा पथ्रा दियां पूजा करंदी बार कोई खुल नहीं सी साथ संगत जेड राज़े सन राजपूत राज़े सन पहाडी राजे सन वो बे गैरत हो चुके सन इस हालत विच जदो उरंग जेव ने हुकम जारी कर देता के जनेव ते तिलक खत्म कर देना इस तर्तीतों ये थे कोई दूजा तरम नहीं रहेगा केवल ये थे निमाज चलेगी उस वेड़े साथ संगत कश्मीरी पंड़तां दा कतले आम शुरू होया ओथों पंड़त कवरा के जिनना विच सब तो वड़ेने किरपा राम वैसे जड़े किरपा राम ने बाद विच सिंग बने सन और चमकार दी गड़ी विच शिहीद होई सन पंड़त किरपा राम ब्रामना दा वफद लेके गुरु तेग बहादर सब्सक्राइब दी तरती ते फर्याद लेके अंदेने सद्गुरु गुरु तेग बहादर सहीब बैठेने ते गुरु गोबिन सिंग पादशा केवल नौ साड़े आठ पौने नौ साल दी उमर देने जदो ब्रामन आए एसे तरह दरवार लगा है ब्रामन विचारे उना दी आखा विच पाणी बैरे आए गुरु गोबिन सेंग जिनानोस वेड़े गोबिन राय केंदे सन बारों आ गए उना ने विख्या संगत विच अज उदासी है कोज लोक रो रहने आके गुरु तेग बहादर सहीब सचे पादशाद मों पुछ देने के पिता जी की कारण आज संगत विच खुशी नहीं है ये लोग कितों आये ने एकी कह रहे ने एना दी आखा विच पाणी क्यों है तेग गुरु तेग बहादर सहीब पादशाद के लगे बेटा एना दी तरम नू खत्रा है और अंग जेब एना दी बोदी एना दी जनेव ते एना दी टिके नू खत्म करना चाउंदा है ख्याल रखना गुरु तेग बहादर सहीब ने जदों इब बचन कहे ते गुरु गोविच स्विच पादशाद ने बेंती कीती सचे पादशा इना दा तरम के में बच सकता है सत्गुरा ने क्या इना दे तरम नू बचाउन दा होर कोई तरीक ता इना दे चिन बच सकते उते सत्गुरु कलगियां वाले पादशाद ने बचन कहे सन कहला कि माराज आप तुम बड़ा मापुर्श केड़ा है आप तुम वद पुवितर के सदा खून है ते सत्गुरा ने एक गल सूनके बड़ी खुशी जिताई उना नू कह देता जे तुसी गुरु तेग बहादर सहीब जीनू जे तुसी उस थांते मुसल्मान कर लो ता असी आपने आप मुसल्मान बन जावागे उस वेले कटना वापरी सी जो मैं तो अडेनल साजी करनी चाऊना जदो एपंड़त आए सन उदो एक गल उनाने कही सी के माराज तुसी स जाड़ी इमदाद करो असी आपने परवार दा एक मेंबर सिक बनावागे तो अडे पिछे तुरांगे एक आरण के जड़ाओना दा मुखी सी किर्पा रामों ने अमरत पान कीता इतियास लिखिया हुए बाद विच पंड़त मद्नमोन वालियक मालवियाने वी ये गलत उ दोर देता सी के हर एक हिंदू परवार दा एक मेंबर अमरत रियोना चाइए और ऐठार में सदीदा इतियास भी कई दाई, जदो सेंग कोड़ीयां दियां काथियांते रहे उस सदीदे विच हर एक हिंदू पर वार्दा एक मेंबर सिख सी क्योंकि जिदने पंड़त गैसन उदने समझा उता हुआ सी जा सत्कुरादे नाल एक गाल नजटी गई सी कई गई सी के एक मेंबर सिख बनेंगा बाद विच एस सारीय चीजां बदल गई है बाद विचते थो तक क्या गया बे सिख ते एक लड़न वाली जिराहिम पेशा कौम है एना नू जदो मरजी पड़का आके लडालो ते राज आप खोलो पर जिदन ए तिलक जंजू राखा प्रबतांका कीनो बड़ो कलू मैं साका उस बेड़े पंड़ता ने क्या सी माराई तुसी साड़ा तरम बचाओगे जिमें काओगे उमें तुरांगे ओई तरम तारन कर लवांगे हैर कुरू तेग बहादर साइब दिल्ली चले जांदेने दिल्ली उना दी शहादत होई सत्कुरा दा सीस अंदे पाई जैता जी लेके उन्देने कुरू गोबिन से पादशा जी दी उमर उस बेड़े नौ साल दी है पिता दा सीस पे वेख देने उव वेड़ा सी आम संसारी दे डोलन दा पर सत्कुरा दे सिरते जिनना पिता दा आसरा सी ओदे तोंवी वद उस मादा गुजरी दा असरा सी कई ते आसकारा ने तोड़के कुछ गला लिखियाने के मादा गुजरी जी डोल गैसन उन्हा ने किला छडल ने मजबूर कीता नहीं वो मां कदी डोल नहीं सक दी जिनने अपने पतीनों आव पे जिया दिल्ली शिहादत देन वास्ते उन्हा ने साहरा दिता मादा गुजरी जी ने गुरु तेग बहादर सहीब जी दे सीसला ससकार कर दिता गया उस वेड़े औरंग जेव ने कई हुकम जारी कीते सन सरकार वलों के मुसल्मान तो बिणा कोई कोड़े दी सुवारी नहीं कर सकता जहां ओ सुवारी करनगे जेडे मुसल्मान हकूमत दे अदीन ने जिमे के पहाडी राजे साथकुरा ने उत्हे अलान कीता जवाब दिता औरंग जेव ने हुकम नामे जारी कीते सन हुकम जारी कीते सन साथकुरा ने हुकम नामा जारी कर देता सरकार वलो हुकम जारी कीता गया सी हजूर ने हुकम नामा जारी कीता कहन लगे औरंग जेव ने क्या है के मुसल्मान तो बिणा जाऊना दे अदेनगी तो बिणा कोई कोड़े दी सुवारी नहीं कर सकता एक कोड़े दी गल करदा है मैं ऐसी सपिर्ट सिंगां दे विच पर दियांगा एक कोड़े ते पबंदी प्या लंदा है मेरे सिंग एको वकत दो-दो कोड़े दे सुवारी करया करने की सद्गुरा ने दो कोड़ियां दे सुवारी दी गल कीती और तुसी अज तक भेख दे हो होले महले वारे दिन गुरू के शिंग निहांग शिंग फोजां जदो थे कर्तब खांदेने ते कई बारी एक दे थां ते दो कोड़ियां ते पैर रखके कोड़े दड़ांदेने ये सारियां चीजां जेड़े मन कमजोर हो चुके संग उना नुखड़े करनवास्ते सी उन्हें एथो तक जारी कीता बही कोई कलगी नहीं ला सकदा ते सत्गुरा ने आप खोद कलगी ला के उदा जवाब देता उन्हें एक गल कई सी के कोई मुसल्मान तो बिणा कवी नहीं हो सकदा सत्गुरा ने क्या तू एक दी गल करना है बवन्जा कवी रखे और उना दे सहाइक नाड सारे एक सो वी कवी रखे और देश दे विच हुकम विजारी कीता के जिना नू अरंग जेव जिना कवी नू खत्म करना चांदा है जो ओदे तू ऐस रखे तने ते उना दपुर सहब दी तरती ते पहुंच जान मैं उना दी राखी करांगा इस तरह दियां बहुत सारियां कटनामा बापरियां सरकार दे नाल बगावद शुरू हो गई बिरोद शुरू हो गया और अंग जेव दे खिलाब सब तो पहला जिड़ा अलान से सासंगत नगारे तो शुरू होया जिनू रनजीत नगारा क्या क्या अज भी गुरू का रांदे विच बहुते थामाते दो चीजां गुरू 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 सत्गुरा ने एक बड़े स्याने कारीगर नो सद्यान अंदपुर्शाइब दी तरती ते, कैन लगे तू नगारे बनाउन दा मायर हैं, एक नगारा बना, जिननी तेनू समगरी चाहिए दिये दस, उन एक बहुत बड़ा नगारा बनाया, नगारा इना महान सी, इना वड़ा सी, कि उनू हाथी ते, चाड़ के उसनू बजाया जा सकदा सी, सत्गुरा ने उन नगारा बनतों बाद खुद वेखिया, वेखन वास्ते गए, जदो नगारा वेखदे ने, ते सिंगा ने क्या माराज एदा नाम की रखिये, हजूर ने क् एदा नाम रणजीत नगारा होवेगा, जदो रणजीत नगारा त्यार हो गया, सत्गुरा ने क्या हाथी ले किया हाथी ते लद्या गया, इनेचर नो मसंदा नो पता लग गया, माता जी नो पता लग गया, फिर रणजीत नगारा त्यार हो गया, ओ डर गया, उन्हा ने आके बेनती कीती माराज किरपा करो नगारा ना मजाओ पहला गुरु साथ जी दी शहाधत हो चुकी है तुसी होर नगारे दी त्यारी पै कर दे हजोर ने एक नगारची नु बोलाया नगारची दा पाव ज्ड़ा नगारा वज्वावलत ज्ड़े कुल महारत सी जाच सी कला सी हाथी ते चड़ा के सथगुना ने उस नगारची सिंग नू क्या कैन लगे ए नगारा इनी जोर दी बजा जिदी आवाज सारे पहाडी राजयां तक ते जाये ही मैं चवना इस नगारे दी आवाज दिली लाल कड़े तक चली जाए उथों तक दी आवाज गुन जाए इनी बेव परवाई शुरू हो गए ये थो साथ संगत जंगा दी शुरुआत होई दडाई दी शुरुआत होई और सत्कुरा ने सिंगानू शस्तर लियोन वास्ते उपदेश बक्षिश कीता इसे दोरान सत्कुरा ने कई जंगा लड़ियां सब त मोटा सैब दी तर्ती दे पंगानी दे मदान बेच होई ये थे मैं एक बेंती करनी चौना जिते नाल नाले थे जंग चल रहे संग ओदे नाल नाल सत्कुरा ने गुर सिखानू अंदर ले तान दी दाथ भी दिती कली बार ली नहीं जिते शस्तर दी गल चल दी सी ओथे शबस सौनरिया से के गुर का बचन बश जी नाले जाल नहीं डूबै तसकर नहीं लेवै पाहे ना साका जाले एक गुरू दा बचन की है त्यान देना गुरू दा बचन किन्नू क्या जान दा है बचन की है यड़ा कदी खत्म नहीं होंदा एसे दुरान छोटी जी चलकी मै तो अडेना सांजी करां उजयन दा रैन वाला एक विशंबर दास नाम दा व्यक्ति जिदा पुतर है गुपाल दास सतकुरां दा प्रेमी सी पिता ने पुतर नू पेजिया जा तू गुरु गोविन से पाथशादे दर्शन करकेया उस वेले दा पंच सुर पया दिता वपार या आदमी सी पुतर आ गया पर मानदे विच गैरी शर्दा नहीं जिस विड़े अनादपुर सहीब पहुंचिया दो चार दिन रहा सतकुरां दे दर्शन दिदारे कीते ते दर्शन कर दिया जदो पंच सो रुपया आगे मता ठेके आना सतकुरां ने एक सिक नो इशारा की दारे केलए ता एक सर्ब लो दा करा लेंदा ते गुपाल दास दी चोड़ी वीच कर पादेता जदो कड़ा पाया ते नाल एक बचन के आसी गुरु नान को पड़ा करे इस शबद सन जदो इस शबद सुने कड़ा गुपाल दास ने पकड़ लिया जेव विच पालिया हैसी वपारी मन वाला ते मान देविच सोचता है 500 रुपया दिता है गुरु ने वापस की कीता है देविचो दिता ते कोझ भी नहीं 500 रुपया गवाँ बैठा जिनाचर मनुख पातर नहीं औनाचर गुरु पामेओदी चोड़ी विच कोझ पाये हथां विचो निकल जाएगा अंदर पातरता नहीं पैदा हुई लेकि निरास मननल वापस तुरे आंदा है वापस आ रहा है वापस विच रस्ते विज्जिते चमकावर सहभ है थोड़ी जवाज ठीका चमकावर सहभ दी तरतीते इन शाम पह गई मान विच बड़ी निरास्ता पांच सो रुपईया गवादिता कई वारी आपामी आउने आ तो लेके नर वड़े नोट नू अथ पैजाए खुला नाल बे वड़ा नोट मता टेके आजाए बंदे नू दो दिन पूलदा नहीं भी ये नैसी गुरु सहभ दिया के पेट करना ये वापर गियो दे नर मन वेच सोचदा शाम नो तुरे आउन्दा चमकाओर सहभ जदो आया इते राद पै राव वेचे एक सिख मिले आए थे रेंदा सी सत्कुरा नदा सिख है उन्हे सिख जान के कर लाए आन्दा के रात रवो सेवा करा जदो कर ले के आदा नद इस गुपाल दास नो सिख पुछदा पाई गुरू के दर्शन करके आया है तेरे चेरे ते कोई खुशी ने नरास्ता जी लग दिये की गल है उन्हे अपने अंदर दी गल सांजी कर देती कहल लगा नरास्ता का दी उड़िये पिता ने क्या सी गुरू बड़ा महान है उदे कुण बढ़ियां दाता ने पांच सो रुपया भी गवायां गुरू ने आज सिर्फ एक कड़ई दिता है उन्हें सेख दे मान विच सब तो बड़ा दुख ए है ओदे गुरू दी किते गल नीमी ना हो जाए कई बारी ते इस तरह भी होन दा है सेख किसे मुसीबत विच के रहा जाए तो आपनी मुसीबत संसार नर सांजी भी ने करदा किते संसार ना कवे भी तेरा गुरू ना वड़ा ते ते तेरी मुसीबत नहीं ख़त्म कर सकता एप यह प्यार यह सिख भाए पगती है सिख दी इस सिख ने जदो एक गल सुने ना विच्वंबर दासतों के गुरू ने दिता की एक कड़ाई ते दिता है उन्ने क्या भी जदो कड़ा दिता सी सत्गुरान ने कोई तेनू क्या भी कहल लगा क्या ते हैसी की क्या सी कहल लगे जा विश्वंबरदास गुर्नानक तेरा पड़ा करे उने दी कदर उस सिख नू सी विश्वंबरदास नू ने ताहीं कहीं देने जिनना चर बंदा पातर नहीं उनना चरुदी चोड़ी विच जो मर्जी पादे वो पचार नहीं शकेगा कहन लगे वो पूले आ ए बचन पड़ा हो जाए बंदे दा ए दे तो वड़ी ते दात ही कोई नहीं कहन लगा पड़ा का दा वे पड़ा ते होए ही मेरा मेनू की हो है उस सिख ने क्या तू इस तरह ना कहे मैं अपने गुरू दा बचन वापस ले ली ना तेरे तो किन्ने तू रुपए दिते सन कहन लगा पांच सो विश्वंबर दास ने रातो रात वह गुरू उस सिख ने चमकार दे अंदर किसे शाव कारनल गल करके अपनी जैंदाद वेची सवेर होई गुपाल दास दी सेवा कीती उत्यार हो गया उदे अगे पांच सो रुपएया रखे आए सु सिख ने गुपाल दास ते समने ते क्या ल्याग गुरू का बचन मेरी चोड़ी विच पा ते जिड़ा पांच सो तु दे के आएं वापस ले ले मेरे गुरू के बचन दी तो हीन ना करी उन्हे क्या है ना शब्दा में विच की ये ले कड़ा तू ले पर सिख नु सार सी उन्हे क्या कला कड़ा नहीं कड़ा पा मेरी चोड़ी विच ते नाड़े ओ बचन कहे दे जिड़े कलगिया वाले ने कहे सा गुपाल दास ने सोचा है ते रुड़िया होया पांच सो वापस प्याउंदा है उन्हे सिख दी चोड़ी विच रख्या कड़ा ते ओई शब्द अगे पास कर दे ते बचन कहे दे जा गुरु नानक तेरा पड़ा करे जदो इस शब्द कहे ना इतियास कहेंदा है उस सिख दे अंदर नाम दिया तुनिया चल पईया नाम दे फुआरे चल पई अंदर टिक गया वेखो जित थान ने सी हो थे शब्द ने कम ने कीता पर ओई बचन जदो एक सिख दे हिर्दे तक अंदर है उदा जीवन काया पल्ट के रख देंदा फरकी है जिननाचर गराउंड तियार नहीं जिननाचर खेत तियार नहीं उननाचर बीज भी नहीं होगदा कल्दर विच कितों बीज होगए असी कई बारी कहने आ बड़ा कोजी कुमाई दिये सिखी सारा कोजी करीदा हुंदा नए ग्राउंड त्यार नए जमीन त्यार नए ते बीज के थो उगेगा नए इस तरह दिया कटनावावी वापरिया ते अखीर कर दिया कर दिया इस अनांदपुर सहब दी तरती ते उस समा आगया जदो अखीर ला केरा प्या है अठ महें नया तक अनांदपुर सहब दी तरती नो चवापास्यों फोज ने केर के रखिया कई बारी लड़ाईया हुईया गुरू के सिख अंदरो सिदक दे नाल मुकावला कर दे रह अखीर नो जदो जितना हुदे दिसी ते लहोर सूबे दिया फोजाँ जलंदर दिया फोजाँ इदरो पहाडी राजें दिया सारिया फोजाँ इदे नाललार मलेर कोटले नवाप दी फोज और गुरू के स्वारियो और दिली तो आई हुई फोज हजारां दी गिंती विच लखां दी गिंती विच इस फोज ने एक बड़ा परपक के रा अनांदपुर सहब दे किले नू पालेया और उस के रेदा एक संजम एक कंट्रॉल ऐसा सी के ना कोई अंदरों बार जा सकदा सी ना कोई बारों अंदर आ सकदा सी अंदरों रस्त पानी मुक गया शिंग कमजोर हुंदे गए खाना पिना कट गया ओभी वकत आया जदों सिखा नू रुखा दिया छिलिड़ां लाके खानीयां पईया अन पानी खत्म हो गया इसे दुरान गुरू का अनेन सिख पाई मां सिंग जिना बारे तुसी सुन दे जिना ने बाद विच मुकसर सहब दी तर्ती ते बेदावा पढ़वाया ए ओ प्यारवाडा सिक सी जिड़ा गुरू दे दिदार करन तो बिना अनांदपुर सहब दी तर्ती ते रूटी ने सी खाया करदा जथेदार सी पाई मां सेंग एदी कमांड दे थले पूरे सिंगा दी एक पल्टन सी जदो पुक बहुत सैनी पई एदा भी मन डोल गया सतकुरां दे कोड़ एक दिन अउंदा है कैन लगा माराज मैं तो जाना चौना पुछया क्यों कैन लगे थे खान ले कोज नहीं मैं पुखा नहीं रह सकता पुखयां साथे तो जंग नहीं होंदी कहीं उदा अरना देतियां होनगियां पुखे बंदे तो ते माड़ा भी नहीं फिर दी पगती भी नहीं होंदी तलवार के में चलेगी साथकुरा ने बड़ा समझाया अखीर नो एक दिन अधी रात अपने साथी नाल लेके आ गया आके कहन लगा माराज हजूर ने पुछया इस में लेके में कहन लगा मैं जा रहे हैं सोचया मैं जान तो पहला एक वारी दस दिया जे तुसी अजाजत नहीं देंदे मैं बिना दसन तो चलना किन्ना उखा समा हुएगा किन्ना प्यानिक समा हुएगा जिड़े बिलकुल नार्दे साथी ने जवाब दे गए सत्गुरु थोड़ा चिर्चुप कीते चुप करन्तों बाद हजूर ने एक बचन किया कहिं दे मां सिंग चंगी गाले तू टेक जानदा थोड़े दिना दी कहानी केरे टूठ जाने ने चल जे तू जाना है ते एक काम कर क्योंकि मैं इतियास वेचे शब्द नहीं आउन देने के शेख मदान छट के पजगै से उन्हें क्या होर की करोगे कैन लगे मैं तेनुए थो जान तो पहला पहला सिखी तो खार्ज कर दियांगा कट दियांगा सिखी विच्व बार कर दियांगा असी कई बारी कहने हैं में शेख कौम वेच बड़ी ग्रावट आ गई है शेख पती तो गया है साथ संगत ए गुरु सैवदा सिदां ते जदों शेख सिखी तो दूर हुंदा है नाड़ियों सिखी तो खारज हो जंदा है सिख हो रहें दे ने ओदे नाम दे नाड़ सिर्फ सिख होंदा बाकी ओदे कुछ सिखी ने रहें दे साथ कुरा ने क्या कागज ते लिख दे तू साड़ा गुरु ने असी तेरे सिख ने थले अपने साइन कर दे पर जदो मन डोड़ जाए मनुख हर एक काम करन ले त्यार है पाई मां सिंग ने अपने हथा न लेख दिता तूं साड़ा गुरू नहीं अशी तेरे सेख ने बेदावा दे दिता नाल दे साथी ले निकल गया समा होर प्यान खुंदा गया राता होर लंबिया हो दिया गया ठांड होर बाद दे गई अखीर नो और अंग जेव ने एक काजी पे जिया कुरान दे के ओ कुरान चुक के लेके आया पहाडिया ने अपने बलो एक पंड़त पे जिया जिदा नाम सी पमा परोहिद उने एक आटे दी गव बनाई ते उस काजी ने कुरान चुकी दोमे किले बल तुरे सत्गुरान नो पता लगा के सौँ चुकन वास्ति आये ने जदो समणे आये उच्छा किमे आये हो के लगे उरांग जेव ने पेजिया है सौँ चुक के उने किया है कि तुसी अनादपुर सेब दा किला त्याग देओ तो अनु कुझ ने किया जाएगा सत्गुरान ने बड़ा सोचिया सिंगा नो समझाया पर कुझ वक्त ऐसे तरह दा आरिया से कई चीजा ऐसी आने जिनाने कुदरती बरत ना होंदा है वापर ना होंदा है अखीर नु साथ संगत सत्गुरान ने फैसला कर लिया किला चड़नदा एक ऐसी रात सी पोधी ठंडी रात पांच छे दिसंबर दी रात पांच छे पोधी रात जदन साथकुरा ने किला छटन दा फैसला कीता अधी रात है उस विले वकरे वकरे त्यास कारा ने लिखे है ते समुचे ता और ते जदो आपा वेखने है उदो सिर्फ चार सो ते पांच सो दे विच साथकुरा दे नार सिंग सा त्यारी कर ले गई अधी रात है चमँआपा से ठंडी हवा वग दिये साथकुरा ने हुकम कीता अज अधी रात नो किला छट दिता जाएगा चारे सहिव जादे बाबा अजीद सिंग बाबा जुजार सिंग बाबा जोरावर सिंग बाबा फते सिंग दोवे मातामा माता सुंदरी जी माता सहिव का और माता गुजरी जी नार सारे प्यार वाले सिंग इना ने त्यारी कर ले अधी रात किला छटेया फोई सुते सी विचो निकल गए उस विड़े दा हवाला उस कवी ने दिता है कहल लगे तारों की छाओं में किला से सत्गुरु रवाँ हुए कस के कमर थे स्वार थव सब जवाँ हुए अधी रात तारियां दी छाओं विच सिंग किला छट के बार निकले सरसा नदी दा किनारा आगया ओदे किनारे ते सत्गुरा ने दिवान सजाया ए अमर्त विड़े दा समासी दूसरे पासे पिछे फाउज नू पता लगा सत्गुरु किला छट के चले गए ने उनाने सारियां समात आके उनाना दा उलंगन करके हज़ूर दे पिछे हमला बोल देता ये थे सत्गुरा ने पाई उदाय सिंग, पाई जीवन सिंग, जेड़े पहला पाई जैता सन उनानो उकम देता में तुसी ये नाना दा मुकाबला करो इस किनारे दे उते बड़ी गय गच दी लड़ाई होई बहुत बड़ी लड़ाई ये थे ली गई सत्गुरु चारी सिखां दे समेथ दो सह्भ जा दे 38 सिंग टे 11 सत्गुरु गुरु गोवन सिंग पाधशा इस 500 दी गिंती दे विचों सिर्फ चारी सिंग इस नदीतों इस जंग विचो बाच के पार होए उना दे भी कपड़े पिजे होए ने कदी याद करके वेखो ओ केड़ी मिटी दे जिसम बढ़े होन गे एक पासे पोख दे कई महिनेया दे सताय होए एक पासे कड़कमी ठंड गिंती बिलकुल कट चवाँ पासे ओ लोक ब्रोधी ने पर एक गल मैं शुरू विच के इसी साथ संगत शिदक जिस बंदे वेच होवे उन्हों कोई दुणिया दी ताकत डुला नहीं सकती ते जदो बंदे दा शिदक हार जाए उन्हों लख दलीलां देओ साथ संगत ओदा मान कदी तरमदे मार्गते नहीं तुरेगा आज असी दूर क्यों चले गया एने भी परचार नहीं है समझन समझा उन्दियां गला बढ़ियां ने तुसी इतियास पढ़के वेखो जेड़े बारले शैर ने पजाबतों तुसी एना दा इतियास पढ़के वेखो वे एना शैरां दे विच किन्नी बारी दिवान सजया स किन्नी बारी उपदेश कीते गये सन किन्नी बारी समझाया गया सी ते कुझ नहीं मिलेगा पर गुर्षिक किन्ने पके सन किन्यां पके आईया सन क्योंकि अंदर एना कोट कोट के गुरू दा प्यार पर रहा गया सी कि उना नुकु बार ने सी कट सकदा आज साड़े अंदर संसार है सिखी केबल बार रहेगी इस करके अंदर पे डोल देने इनी कठन अवस्थादे विच चारी सिंग बार निकल देने पार निकल देने छोटे सहब जादे माता गुजरी जी और नाल एक गंगु ब्रामन जिसनों लिखे है वो सरसादे पार ले पासे दूसरे पासे नजर नहीं होंदा सत्गुरु जदो पार निकले गो सिखाने आले द्वारे कोड़े पजा के विखेया के कौन नाल निकले है कौन रुड़ के है कौन बचे है पता लगा कि माता गुजरी जी ते छोटे सहब जादे नजर नहीं पए होंदे इस हालत दे अंदर अल्ला यार रखा योगी ने बड़े प्यारे शब्द कहें ने ओ केंदे ने लखते जिगर हजूर के जिस दम बिछड गए छोटे सहब जादे यांदी गल करदा है केंदे जिस विड़े अदी रात उस हनेरे विच जिते अज गुर्दवारा परवार विशूडा सहबे छोटे सहब जा पाओं वही वफूर महबत में गड़ गए सारे सिंगा दे पैर ओथे गड़े गए अगे नहीं तुर दे सत्गुरा ने क्या होर लबो सिंगा ने चुमापा से हनेरे विच पाज़दावड कीती कोड़े पजाए इदर उदर वेख्या छोटे बचे कीते नजर नहीं ओंदे जदो चुमापा से वेख्य के नजर ना आए सिंग वापस मोड़ाए कहन लगे माराज छोटे सहब जादे नदी कोई खबर ने माता गुजरी जीदा कोई पताने किदर चले गए ने ए अल्ला यार खा योगी वहाते मुस्लमान है हकीम इसनु केंदे सन पर इन्हे साथ संगत साथ कुरान दा इतियास लिखे आए बड़े प्रेम दे वेख वेचा के जदो चाती मारिये ते कुछ सिख लिखारी भी इन्हें प्यार वेच ने लिख सकया एक केंदा जदो साथ कुरान दो एक खबर मिली नँ ओ थे प्यार वेच खड़े हो गए ते अंतर ते आन हो गए समादी वेच चले गए अगे ओ दो लफज ने ओ केंदा भौरण मराकबे में गए पीरे खुश ख़शाल मराकबे दे अर्थने समादी वे चले गए साथ गुरु भौरण मराकबे में गए पीरे खुश ख़शाल पल में कर लिया चौदे तबक का मलूम हाल एक पल दे विच अंदर ली अख दे नाल ते आन दी अख दे नाल सारी तर्ती ते नजर मारी सारी तर्ती बन वेखिया के सहभ जादे किड़े पासे गए ने अंतर ते आनो के की वेख दे ने जदो वेख्याते फिर अखा खोली हैं आड़े दो आड़े गुरू के सिख खड़ेने उनावाल वेख के एक बचन अगे कया कैन लगे बोले जान शारों से क्यों होते हो निडाल सत्कुराने सिखावल मूँ करके एक बचन किया जानिसार दा मतलब जाना वारनवारे सेख कोड कड़े न बोले जानिसारों से क्यों होते हो निडःाल ते उना नुदस दे होई फुरमादे होई एक बचन किया कैन लगे दादी के साथ चल दिये कुरबान होने लाल ना करो वो ते अपने रावल अपने कम वल कुर्बानी दिरस्ते ते तुर पहल उस हालते विच सत्गुरु अग्गे तुरे ये थी रूपड नगर दे नेड़े जदो गए ते उत्थंद लूका ने एक शब्द क्या सी के जिरात कटनी ये जाओ पठेते चले जाओ ये थी गुर्दवारा पठा सेवे सत्गुरु पठे विच आए जदो उस पठे विच पैर पाए अजेवियो थे पौड लगाए कोडेदा और ओ पठा जिड़ा है ओधी अगनी काटो गई ओधी तब्स काटो गई ये दे तो अग्गे एक नगर पहिंदा कोड निहांग खान अजवियो नगर दा नाम एई है ये थे सत्गुरां दा एक प्रेमी रेंदा सी निहांग खान बड़ा शिदक दिल वाड़ा व्यक्ति सी कई महिनेयातों सत्गुरां नू याद कर रहा सी हजोर एदे कर दे समने गये ने एदे कुल एक छोटा जया किला भी सी निहांग खान सत्गुरां दा अथा प्रेमी सी इनु पदा सी हजोर ने किला छट देता है उडीक रिया सी पदा ने किदर गये ने विदार देन गे सत्गुरु एदे कर चले गये दरवाजा खड़काया उन्हें कुदलती तौर ती अंदरों पोच लेया वे कौन हो क इन्हें दरवाजा खड़काया उन्हें ते कहिंदे सत्गुरां ने बचन कीते मैं हूं परमपुर्ख को दासा देखन आयो जगतमाशा मैं थू दा तमाशा वेखन आयां परमपुर्ख दा दासा इन्हें दरवाजा खोड़ देता कहिंदे ने उस हालत विच गुरु के ला कोई स्वास चलदा सी सरसा नदी ते जा रोपड़ दी जंग भी कहियां ने लिखी है एदे विच पाई बचितर सेंग जी सकत जखमी हो गए सिंगा ने कोड़े दे की रख के लेंदा उननों होश नहीं है पाई नहांग खान ने क्या माराज आओ तुसी की सेवा करां दसो की हुकम है हज़ूर ने क्या नहांग खान साड़े पिछे फाज पई है साड़ा एथे बहुता ठैरना ठीक नहीं है असी अगे चले जाना है जे तु सेवा करनी चाओना ते एक काम तेरे जिम्मे ला देने आ आप आई बचितर सिंग मेरा प्यारा सिख है जखमी हालत बिच है इनु कार रख के सेवा कर एदी सेवा मेरी ही सेवा होएगी निहांग खान ने परवान कर लिया उस वक्त बिच कदी चाती मार के वेखो किसे जखमी मनुखनू ओवी गुरु गोविन सिंग दा संगी होवे आपने कार विच रखना खत्रे तो खाली नहीं से निहांग खान ने कर रख्या शाद संगत पाई बचितर सेंग दी सेवा की तई जखम बहुते सन ्जञे सेवा चल दी एपई इदी एक बच्ची सी मुम्ताज माई मुम्ताज ज़दा नाम इतियास बच्छ लिख लिख है जोबन वाई सी जवान उमर वाई सी बच्छर ख ने ते मुम्ताज जेड़ी ये सिवा मलम पटी पे कर दी बारों फाउजदा केरा पे गया फाउजदार ने निहांग खानू क्या तेरे कारविच सिख ने असी तलाशी लेनी चौने हैं उन्हे क्या तलाशी ले सक देओ कारदी तलाशी शुरू हो गई पर उस कमरे दे दर्वाजे दे अगे निहांग खान खड़ा जिस कमरे विच बचितर सिंग ते उदी लड़की सेवा कर रही है जदो फाउच दर उस कमरे वलवद्या निहांग खान एक याथ कर दे तक कहन लगा इस कमरे दी तू तलाशी ने ले सकते कुछ या क्यों केंदे एक कनून है कि जिस कमरे दे विच दमाद पाव ती ते जवाई होन उस कमरे दी तलाशी लेंड दी सरकार वनों इजाजत नहीं है फाउच दर रुख गया वे खुक किन्नी बड़ी कुर्बाने सी कि अपनी जवान ती नू अंदर पेज के पावे जखमी सन पाई बचितर सिंग मौत नर्जूज रह सन ए शब्द कह देने के मेरे कमरे विच मेरा जवाई है जद वे शब्द कहें भोजदार रुख गया वापस चला गया इद्रू ने हंग खाने दर्वाजा खो लेया ते बचितर सिंग ने आखरी स्वास लेया पाउर उट गया शहादत हो गई ते मुमताज माई जिसनों क्या गया है उन्हे अपना सिर पाई बचितर सिंग दे पै कौल सी एक एकरार सी अपने पिता नो केंदी अबा जान तो अड़ी रसना तो एक शब्द निकले है कि इस कमरे विच मेरी लड़की है तो मेरा जवाई है पावे के बचितर सिंग तो अड़ा जवाई नहीं सी दमाद नहीं सी पर तो अड़ी रसना तो बचन निकल गया है और ये चड़ाई भी कर गया है पर मैं तो आड़ी बचना नो सारी उमर वास्ते पौल देंगे। सारी उमर जिते बचितर सेंग्दा ससकार कीता गया सी आज भी उते गुर्दवारा सहब है। ये मुम्ताज पारजवानी विच उते बैठ के सारी उमर बाणी पढ़ दी रे। सारी उमर इने उते इमान ते गुजार देती। एक कटनावामी नाल नाल बहुत बढ़ियां कुर्बानियां दी था रख दियां। साथकुरू चमकाउर दी गड़ी बल गये। इते एक हवेली सी जिन्नु चमकाउर दी गड़ी केनेयां बुद्धी चंद दी हवेली सी उने साथकुरां दे पेश कर देती। अंदर चले गए शाम दा वकत सी अजे फोज दा केरानी पया। साथकुरां ने सिंगा नू क्या तुसी बड़े समय दे थकेओ अराम कर लो। केंदेने सिंगा ने अपने कोड़ेयां दियां कटियां लाके जीन विशा के कई दिना दे रातां दे थकेशन। दो पेरे दार खड़े कर देते बाकी सिंग सौंगए। सत्गुरु खुद एक साइड ते एक खेमे विच अराम करन वास्ते चले गए। सहिव जादे एक पासे सिंगा मिच सुते हो जदो उस खेमे विच अद्धी रात लंगी सिंग सुते ने उत्थे सिर चुका के अकाल पुरुखदा शुकराना कर रहे ने। बार निकले विख्या सारे सिंग सुते पहने किसे दी दस्तार थोड़ी जी टिली है किसे दे थोड़ी जाए केस खुल के जमीन ते लगेने केंदे सत्गुरु अपना जोड़ा उतार के सिंगां दे विच्चों दी लंग देने। किसे दी दस्तार सिदी कर देने किसे दे केस चाड़ के उचे कर देने ते उस केसा न लगी कुई मिटी अपने मत्य ते लंगे। मन दे विच्च एक अरदास पे चल दिये। सिंगां वास्ते प्यार है के तुसी मेरे वास्ते किनिया कुर्बानिया कर रहे हो। इन्ही हलात दे विच्च भी तुसा मेनू छड़िया नहीं है। इस तरह रात बीती स्वेर होई चमआ पास्यों फाउजदा केरा पह गया। साथ संगत पांच पांच सिंगां दे जथे जान लगे। और एदे तुबाद जदों बहुत सारे सिंग शहीद हो गये। साथ गुरू खुद इस गड़ी दे चबूतरे ते खड़े हो के तीर चलोंदे रहे। अखीर नू बाबा अजीज सिंग बड़े सहब जा दे। साथ गुरू गुरू कलगी तर पादशा दे सामने खड़े ने। सिर चुकाया हजूर ने क्या अजीज सिंगा के में आये। कहल लगे पिता जी मेरे मन विच एक खवैश है, मेरी एक इच्छा है। आप इजाजत देओ, आप किरपा करो, मेनू आप सजाओ, मैं मदाने जंग विच जाके जूजना चौना। सत्कुराने बड़े प्यार नल अजीज सिंग दा मथा चुमया, चाती नल लाया, प्यार दिता, अपने हथानार शस्तर सिदे कीते, ते एक बचन क्या सी अजीज सिंगा, तू बहुत वड़ी कुरबानी करन लगें। जे मैं खोद ते नू बलंदा ते गल वक्री सी, तू आप तुर के आया है, तू खोद तुर के आया है, एदे बरगी होर कोई कुरबानी नहीं। सैब जादा अजीज सिंग, जदो तू लगा ते सत्गुरा ने एक बचन क्या सी, अजीज सिंग देखी, फोज बड़ी है, केरा बहुत बड़ा है, किदे कबरा आना जाएं। बाबे अजीज सिंग दे बचन सन, सचे पाधशा, मेरा ते जनम ही उस दिन होया सी, जिदन तवाटी जित्तो ही सी, पहला दिन, पहली जँग, पंगाणी दी पॉटा साहिव बचन ज़ग होई सी, उसे दिन जित्तों बाद, बाबा अजीज सिंग दा जनम होया सी, ये थे बाबा जीज सिंग ने जिड़ी बचन कहे किसे कभी ने कवता विच परोग के कहे ने के नाम है अजीत मेरा जीता नहीं जाओंगा जीता गया तो जीता वापस नहीं आओंगा। सत्गुरा ने जिस विड़े उना नुतोरिया बाबा अजीज सिंग ने बड़े जोर दिखाए सवा लाखना एक दे लड़न दी कहानी ये थे पूरी हो गई। सत्गुरा ने बड़े प्यार नर्वेखिया अपने उस पुतर नूँ जिदे चेरे ते लाली है उमर अजे चौधा साल दी है शिर चुकिया है कहन लगा पिता जी इजाजत देओ मैं वी अजीत सिंग वांगू अपना जीवन सफल करना चौना सत्गुरा ने क्या जुजार सिंग तेरी उमर बहुत चोटी है कि में लड़ेंगा किते टिलाना रही तूं गुरुगोविन सिंग दा पुतर है उते अला यार खाने होर कुछ शब्द कैने जो जार सिंग दे शब्द सन उन्हे क्या माराज लड़ना नहीं आता मुझे मरना तो आता है कुरबानी दा काजे दे नाल मैं छोटां शैद मैं जीत सिंग वंगो लड़ना सकां पर मरंदी जाजता मैंनू है लड़ना नहीं आता मुझे मरना तो आता है आगे बढ़के गला तेग पे दरना तो आता है हजूर ने बड़ा प्यार दिता बड़ी बख्षिश कीती ते क्या जा जुजा जुजार सिंग दे नारवी पांज सिंग देते सैब जादा बार निकलिया गए गट दी लडाई होई जदू बाबा जुजार सिंग दी शहादत होई गुरु गोबिल सिंग पादशा ने गड़ी दी मम्ती ते खड़े होके खुद कुछी आवाज विच जिकारा बुलाया से गुरु निकले ले एक अटना मैं काल सांजी कार देती सी एक छोटी जी कटना समय दे समा हो गया दो चार मिंटां विच कह किस मापती करांग जदू ए साका वापर गया ओ ते तुसी वेखो किन्नी गिंती दे विच शरीर सन जेड़े शिहीद होई पैसा गुरु सिखां दे ओथे एक बीबी दा नाम होंदा है जिदा नाम है बीबी शर्ण क़ा जिधे आज गुर्दवरा सहिब चमकाउरदी गड़ी दे नाल बिलकुल नेर दे उधे एक गुर्दवरा है जिधे गुरु के सिखां दा सिस्कार किता गया से उनों माता शर्ण बीबी शर्ण का उर्दा गुर्दवारा कहीं दे जदो अधी रात होई सिंगां दे स्रीर पैसन इस बीबी नो के दे नेड़े दे नगर विच उपता लगा के साका वापर गया है अधी रात उठी उस मदान जग दे विच आळे दौण पे फिर दी मूं बनेया हुगा रात दे हनेरे विच पैचान पैचान के गुरु के शहीद होई पैसिखा दिया देहा नू पैचान दी है जेड़ी दे नू पैचान लेंदी क्योंकि पैंतीछती दे करीब सरीर सन सहभ जादेयां दे समेद किन्नी हीमत होगी उस बची दे मन दे विच जेड़े सेख दे सरीर पैचान लेंदी दे ओदे सरीर नू चुक के एक थांती रख देंदी है पिर दूसरा तीसरा चुथा अदी रात दे हनेरे विच गरू के सिंगानदियां देहां सरीर चुक चुक के ने एक थांते टेर ला देता एज़ी की चीजाने साल संगत वैसे बहुत यहीं गरू आब सरीरां विच बरत दै किसे बंदे दे वस दी गलने के अद्धी राज लाशा दे टेर विचों लाशा चुक्णियां दे एक थांते उना नो कठे करना एक थांते इनने कठे कीता दूर नेडें तो इसने लकड़ा खिचके लें दियां एक कम कर दियां कि नाचर लगा हुए नाड बाणी पड़ी जांदी ये नाल लकड़ा लया लया के सिंगां दे सरीरां दे विच सिटी जांदी राद दा हने रासी मुगण सिपाई सुते हो इंसान किसे ने त्यान ने देता इस रात देहने रेविच इस बीबी ने जदो चववाँ पासे सिंगा दिया देहा नू लकणा दे नाल चंगी तरह कवर कर देता टाक देता फिर इने अपने कोड़ जड़ी अगनी से उनू बार कर देया अरदास कीती एक पासे उने अगनी लवनी शुरू कर देती चववाँ पासे दुझे पासे कीरतन सोलेदा पाठ करना शुरू कर देता एद्रों किर्तन सोईलेदा पाठ करी जान दिये एद्रों आग दे जान दिये चिखा दे चौवा पासे जदों आग चौवा पासी पाख गई लाटा निकल लग पिया बड़ी दूर मुगल सिपाई पैरा दे रहा है सन सिंगा दे ने उना नू आग दे रही है ससकार कर रही है ते ओदे कोड़ों को दि कलाम पड़न दी अवाज आ रही है अवाज सी करू बिनंती सुनो मेरे मीता संत टहल की बेला इहां खाड चलो हर लाहा आगए बसन सुहेला अउद कटै दिन सरे नारे मन गुर्मिल काई सुवारे रहा हो ए संसार विकार संसे मैं तर्यू ब्रहम ग्यानी जिसे जगाए पियावे ए रस अकत कथा तेन जानी जदो ए शब्द पढ़ रही सी पंजवे पादशादा मुगल शुपाईया ने आके बाह तो भड़ लिया और चंगी तरह चंजव उड़िया कौन है तू दस परोते बाणी पढ़ रही सी ओ बाणी दी लै उसे तरह चल रही है उन्हाने चंगी तरह चंजव उड़िया ते फिर समझ गए ए ते सिंगा दियां सरीर ने ए ते कोई सिंग्णी है जिनने इना दा ससकार करंदी हीमत की ती साड़े हुंदियां इस हालत विच इनने समाल कर ली ससकार कर दिता क्रोध विचा के उद्रो सिंग्णी ने पढ़िया अंतर जामी पुर्ख बिदाते सर्दा मन की पूरे नानक दास इह सुख मांगए मोको कर संतन की त पूरे उन्हें फते बुलाई ते सिपाईयां ने तलवार चला के दो टुकडे कर देते उस तड़फ दे हुई सरीर नो बार दी हुई चिखा विच सिट देता ए सेवा गुरु सेव ने उस बीबी शर्न कारतों करवाई सिंगां दे सरीर दी उने समाल कीती सेव जादे हैं सद्गुरु अगे माची वाड़े बाल निकलेने नाल तिन सिख पाई दया सिंग पाई तरम सिंग पाई मान सिंग उते जाके कोई भी उलमा ने चौपई सहीव पड़ो सद्गुरा ने किते नी किया कि मेरे पिता दिली गए ने अकाल पुर्ख उना दी रख्या करनी उना नू बचा देना किते नी किया मेरे छोटी सेव जादे लबे नहीं उना नू बचा लेना मेरी माता नू बचाउना जे चौंदे ते गुरु सहीब दे नाल तिन सिख निकले संचमका और सहीब दी गड़ी विचों तिनना सिखां दे विच दो नू कटा आके दो सहीब जादे भी कड़े जा सके दे से सत्गुरु ने बचाया नहीं है करके दिखाया है साथे वास्ते और जी ये तोका अरदास वे चौंदीिये सिक्खी सिदग केसा स्वासा संग निवाया केस थे स्वास केस ही सिक्ध दे स्वास ने केसा नर्सिक जोंदा है बाणी नर्सिक जोंदा है सो साथगुरा ने महान कार्ज कीते कुर्बानिया कीतियां पामे के बार सिंगा बलों एक्या गया से भी मित्र प्यारे नू हाल मुरीदां दा कैना शबद अर्थ कीते जान हुन वक्त नहीं है राद दे दिवान विच फिर उशबद बारे वी जतन करांगे माची बाड़े विच की वापरिया और फते गड़ सहब दी तरती ते छोटे सहब जादयां दी शहादत के में होई ए अपां राद दिवान विच विचारांगे हुन समा समापती ते है बहुता हो गया है आप जी अगला प्रोग्रम सर्वन करो एनिया बेंतियां आप जी ने राद्दा दिवान में इसे तरह समावेगा नहीं अगर राद्दा दिवान नहीं उन्हांने क्या है जिवे मेनु के आगया सी, पहला दसे आगया सी, के आज रात दा दिवान है, प्रोग्रम बदल गया हुएगा कोई गाल ने, सो इना समा आप जी ने परवान कर लेना, बियंद परकार दियां पुलना चुकान दिखिमा, समू संगत दा, परबंद कुबीरांदा, सत्गरु जी दा, बहुत बहुत तन्वाद, फते दिसांज करो जी, वाहे गुरु जी का खांसा, वाहे गुरु जी की पत्त,